हेलो दोस्तों, मेरा नाम विजय। दोस्तों, ये मेरे पास में एचपी का dragonfly elite laptop जो कि आता है इंटेल के latest 11 generation core i7 processor के साथ में, और ये है दुनिया का सबसे ज्यादा light 2-in-1 convertible laptop. और ऐसे लैपटॉप ना अक्सर आपकी जेबें खाली करने के लिए बनाए जाते हैं, तो अपनी नीड फाइंड आउट करनी चाहिए आपको कुछ भी ऐसा परचेस करने के लिए। उसी के लिए मैंने यहाँ पे ये वीडियो बनाई है जिससे कि आप पहचान सके कि क्या क्या आपकी जरूरत है और क्या क्या ये लैपटॉप पूरा कर सकता है। तो बिल्कुल एंड तक इस वीडियो को देखिएगा। And having said that, let's get started.
दोस्तों ये है box HP Dragonfly Elite laptop का, और अगर आपने HP Spectre series के बारे में सुना हो तो ये सेम उसी की तरह बॉक्स लगता है, बस HP Spectre की तरफ जो अंदर का जो बॉक्स आता है ना वो ब्लैक कलर का आता है, यहाँ पे हमें व्हाइट देखने के लिए मिल जाता है। और यहाँ पे हमें एक बहुत ही अच्छी सी प्रीमियम मैग्नेटिक पैकिंग मिलती है। लैपटॉप में निकाल चुका हूँ ऑलरेडी, एक वीक से यूज़ कर रहा हूँ आपके साथ ये रिव्यू शेयर करने के लिए। तो यहाँ पे हमारा लैपटॉप है, इस प्लास्टिक के अंदर पैक होके आता है और ये लैपटॉप के अंदर कीबोर्ड की प्रोटेक्शन भी हमें देखने के लिए मिल जाती है। तो इन सब चीज़ों को रखते हैं साइड में और देखते हैं कि बॉक्स के अंदर और क्या देखने के लिए मिलता है। तो यहाँ पे कुछ पेपर वर्क होने वाले हैं और उसके बाद यहाँ पे हमें अपना चार्जर देखने के लिए मिल जाता है जो कि इंडिकेट करता है ये लोगो। उसके बाद में यहाँ पे हमें अपना ब्रेडेड चार्जर देखने के लिए मिलता है जो कि यूएसबी टाइप सी के साथ में आता है और 65 वॉट की पावर डिलीवरी आपको प्रोवाइड करा देता है। उसके बाद में यहाँ पे हमें केबल देखने के लिए मिल जाती है जो कि इस एडेप्टर में लगेगी और यहाँ पे बहुत ही बड़ा सा पोर्शन दे रखा है इस पेन के लिए। तो ये पेन देखना इंटरेस्टिंग होगा कि कितने प्रीमियम लैपटॉप के साथ कितना महंगा पेन आता है। बॉक्स तो काफ़ी प्रीमियम लग रहा है और ये पेन भी काफ़ी प्रीमियम होने वाला है। HP Spectre series से ज़्यादा प्रीमियम ये पेन लग रहा है, ज़्यादा कंट्रोल्स है यहाँ पे और बैटरी रिप्लेसेबल पेन होगा ये और होपफुली यहाँ पे, अ, HP dragonfly elite के साथ में कनेक्ट भी हो जाएगा। और यहाँ पे चार्ज करने के लिए केबल दे रखी है, मतलब बैटरी इन बिल्ट है, यूएसबी टाइप सी के थ्रू आप इसको चार्ज कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा पेन यहाँ पे लग रहा है, इसको भी हम लोग टेस्ट करेंगे आगे इस वीडियो में। फिलहाल के लिए रखते हैं इन सब चीज़ों को साइड में और आते हैं अपने लैपटॉप की तरफ। तो ये एचपी का dragonfly elite laptop और इस लैपटॉप को हाथ में उठाते ही सबसे पहली चीज़ आप नोटिस करेंगे कि लैपटॉप बहुत ज़्यादा लाइट वेट है, सिर्फ 980 ग्राम्स के वेट के साथ में आता है और इसी के साथ ही बन जाता है सबसे light weight convertible laptop 13 inch का जो कि मार्केट में इस वक्त अवेलेबल है। इस लाइट वेट को अचीव करने के लिए एचपी ने यहाँ पे यूज करा है मैग्नीशियम इसके कंस्ट्रक्शन के लिए। उसके बाद यहाँ पे 90% रिसाइकल्ड मटेरियल के साथ में ये लैपटॉप बनाया गया है जो कि एक बहुत अच्छी बात है for the environment. And also this is one of the most thinnest laptop available in the market. सिर्फ एक स्मार्टफोन जितनी थिकनेस है इस लैपटॉप की, उसके अंदर भी एचपी ने यहाँ पे as it is a elite series laptop हमें पोर्ट्स की बिल्कुल भी कमी नहीं दी है। सिर्फ एक ईथरनेट पोर्ट यहाँ पे रह जाता है जो कि इम्पॉसिबल था इस लैपटॉप में डालने के लिए, बिकॉज इतना मोटा तो ईथरनेट पोर्ट होता है। तो यहाँ पे उसके अलावा सारे ही पोर्ट्स हमें देखने के लिए मिल जाते हैं, जैसे कि ये, अ, HDMI port, उसके पास में यहाँ पे 3.5 मिलीमीटर हेडफोन जैक, दो USB type C port जो कि थंडरबोल्ट 4 को सपोर्ट करते हैं। ये एक बहुत ही ज़्यादा अच्छी बात है बिकॉज दोनों ही पोर्ट्स यहाँ पे आप यूज कर सकते हैं फॉर योर वर्क। उसके बाद में यहाँ पे USB type A port देखने के लिए मिल जाता है जो कि जेन 3.2 और बहुत ही इनक्रेडिबली फास्ट आपका डेटा ट्रांसफर कर देगा। उसके बाद में यहाँ पे पावर बटन देखने के लिए मिल जाता है जिसके अंदर एलईडी इंडिकेटर भी है जो कि जल रहा है इस वक्त, आप देख सकते हैं।
यहाँ पे मिल जाता है हमें केंसिंगटन लॉक और यहाँ पे फाइनली सिम ट्रे मिल जाती है अगर आप इस लैपटॉप का सेलुलर वाला वर्जन परचेज करते हैं जो कि 5G के सपोर्ट के साथ में आता है। दोस्तों लिड को अगर एक हाथ से ओपन करते हैं तो यहाँ पे थोड़ा सा डिफिकल्ट है इस लैपटॉप को एक हाथ से ओपन करना, बिकॉज बहुत lightweight laptop है तो नीचे का पार्ट ऊपर हो जाता है और अगर आप किसी स्लिपरी जगह में हैं तो आपका लैपटॉप स्लिप हो जाएगा, किसी अच्छी ग्रिप में है तो ये नीचे का पार्ट ऊपर हो जाता है। सामने की तरफ यहाँ पे हमें 13.3 इंचेस की फुल एचडी डिस्प्ले देखने के लिए मिल जाती है जो कि यहाँ पे आती है एचपी के श्योर व्यू के साथ में, जो कि एक एचपी का फीचर है जिससे कि आपकी कोई स्क्रीन में देख नहीं सके और एचपी इसको हाईलाइट करता है एज अ बिजनेस फीचर। तो मैं इस लैपटॉप को पिछले कुछ एक हफ्ते से यूज कर रहा हूं। इस लैपटॉप के दुबई में कॉस्ट है वो 1.5 लाख से भी ज्यादा चली जाती है और इस प्राइस रेंज के हिसाब से उसमें बताना चाहूंगा कि श्योर व्यू ने इस डिस्प्ले को पूरा खराब कर दिया है, बिकॉज ये लैपटॉप 1000 निट्स की ब्राइटनेस के साथ में आता है और मैं इस लैपटॉप को जब से यूज कर रहा हूं तो यहाँ पे ब्राइटनेस मेरे को 400 निट्स की भी नहीं लग रही है, बिकॉज श्योर व्यू एक पिक्सल की लेयर ओपन कर देता है बैकग्राउंड में, जो कि यहाँ पे आपका एक्सपीरियंस ही खराब कर देता है पूरा, जिससे कि आपको प्रॉपर ब्राइटनेस नहीं नजर आती है और बहुत सारे एंगल से तो देखने में ऐसा लगता है कि डिस्प्ले बहुत ज्यादा डल लग रही है।
तो अगर
अगर इस डिस्प्ले को हम लोग बाकी के सिमिलर रेंज के लैपटॉप के साथ में कंपेयर करते हैं तो थोड़ी सी फीकी पड़ जाती है उनके सामने। एनटीएससी यहाँ पे 72% का प्रोवाइड करा है एचपी ने, जो कि बहुत अच्छा है। कलर्स बहुत ही ज़्यादा अच्छे निकल के आ जाता है। यहाँ पे 1000 निट्स की ब्राइटनेस है जो कि लगती है 400-500 निट्स की maximum because of that sure view. लेकिन यहाँ पे रेजोल्यूशन ऑफ पिक्सल्स निकल के आते हैं ना, वो बहुत ज़्यादा डिटेल निकल के आते हैं, though it's a full HD panel. अगर आप मल्टीमीडिया के लिए भी इस लैपटॉप को लेते हैं तो आपका एक्सपीरियंस बिल्कुल भी खराब नहीं रहेगा। लेकिन जैसे कि ये एक मैट डिस्प्ले नहीं है, यहाँ पे रिफ्लेक्शन आएंगे आपको अगर आप बाहर इस लैपटॉप को यूज़ करते हैं। फॉर एग्जांपल डायरेक्ट सनलाइट में जब आप इस लैपटॉप को यूज़ करते हैं, बिकॉज ब्राइटनेस भी आपकी पूरी यहाँ पे नहीं निकल के आ पा रही है और यहाँ पे एक रिफ्लेक्टिव डिस्प्ले भी हमें देखने के लिए मिल जाती है। वैसे मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस इंडोर्स में आपका इस डिस्प्ले के साथ में बहुत ज़्यादा अच्छा रहने वाला है, बिकॉज साउंड भी बहुत ज़्यादा अच्छा देखने के लिए इस डिस्प्ले के साथ में हमें मिल जाता है, जो कि मैं आपको अपनी एक वीडियो में दिखा देता हूँ। And this is the best sounding laptop I have ever tested. दोस्तों यहाँ पे प्राइस ऑफ कोर्स बहुत ज़्यादा है, लेकिन एचपी ने जो साउंड के साथ में इस लैपटॉप के काम करा ना वो इनक्रेडिबल है और आज तक मैंने किसी भी लैपटॉप के साथ में ऐसा साउंड नहीं नोटिस करा है। कुछ इस तरह का साउंड दोस्तों यहाँ पे निकल के आ जाता है। और अगर आप एक अच्छा मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस करना चाहते हैं तो आप इसको कुछ इस तरह फ्लिप भी कर सकते हैं, बिकॉज ये एक 360 लैपटॉप है तो कुछ ए शेप में आप इसको फ्लिप करके अपना मल्टीमीडिया का एक्सपीरियंस कर सकते हैं। टच स्क्रीन भी है।
तो गाइस ये है मेरे पास में एक केक जो कि आज हमारे चैनल के 5000 सब्सक्राइबर्स पूरे होने की खुशी में कटेगा। तो गाइस एक्चुअली मेरा इस वीडियो को बनाने तो दोस्तों बहुत ही अच्छे तरीके से आप इसको मल्टीमीडिया के लिए यूज़ कर सकते हैं। Display also not bad, speakers यहाँ पे बेस्ट है किसी भी लैपटॉप में जो आपको मिल सकते हैं देखने के लिए। उसके ऊपर यहाँ पे अगर वेबकैम की दोस्तों बात करते हैं, because बहुत सारे लोग इसको बिजनेस के लिए लेना चाहते हैं और ये एक elite सीरीज का लैपटॉप भी है। तो दोस्तों कुछ इस तरह से वेबकैम निकल के आ जाता है यहाँ पे, और एचपी ने बहुत ज़्यादा हाईलाइट करा है इस लैपटॉप के वेबकैम को, because यहाँ पे नॉर्मली जो वेबकैम आते हैं वो सेवन ट्वेंटी पी के आते हैं, यहाँ पे टेन एटी पी का सपोर्ट हमें देखने के लिए मिल जाता है इस वेबकैम के साथ में। और क्वालिटी वाकई में अच्छी लग रही है, जो पिक्सल्स बहुत ज़्यादा फटे हुए निकलते हैं लैपटॉप में वो अच्छे से निकल के आ रहे हैं। और यहाँ पे आप सेटअप भी देख लीजिए, कुछ इस तरह से मैं अपनी वीडियोस रिकॉर्ड करता हूँ। ये आईफोन 11 है, कुछ दिनों में यहाँ पे 13 प्रो में स्विच हो जाएगा। तो वेबकैम वाकई में काफ़ी अच्छा निकल के आ रहा है as it is a business series laptop, और स्टूडेंट्स के लिए भी लैपटॉप बहुत ज़्यादा सही रहेगा because webcam यहाँ पे बहुत सही है, साउंड और डिस्प्ले बहुत ज़्यादा सही है। और उसके बाद बात करते हैं दोस्तों कीबोर्ड के बारे में। यहाँ पे तो कीबोर्ड हमें मिल जाता है एक 13.3 इंच का, जैसे ये लैपटॉप है तो शॉर्ट साइज का कीबोर्ड हमें देखने के लिए मिल जाता है। लेकिन ऑल्सो जैसे कि मैंने बोला कि यहाँ पे बेस्ट स्पीकर मिलते हैं मुझे, तो वैसे ही यहाँ पे कीबोर्ड भी बेस्ट देखने के लिए मिल जाता है किसी भी लैपटॉप के अंदर का। यहाँ पे टाइपिंग एक्सपीरियंस इतना ज़्यादा स्मूथ है, की का ट्रेवल इतना ज़्यादा है, 1.9 से भी ज़्यादा की का ट्रेवल देखने के लिए मिल जाता है हमें इतने छोटे फॉर्म फैक्टर के लैपटॉप में, जो कि बहुत ज़्यादा स्लिम है, जो कि अचीव करना एक अपने आप में बहुत बड़ी बात है। उसके बाद में वो साउंड निकल के आता है ना की प्रेस पे, वो आप यहाँ पे सुन सकते हैं। बहुत ज़्यादा प्रीमियम टाइपिंग एक्सपीरियंस आया है दोस्तों, डेफिनेटली बेटर देन मैकबुक कहूँगा। वैसे मैं पर्सनल यूज़ में आजकल मैकबुक एयर को ले रहा हूँ जो कि एम वन प्रोसेसर के साथ में आता है, लेकिन उससे भी ज़्यादा अच्छा टाइपिंग एक्सपीरियंस यहाँ पे ये कीबोर्ड हमें प्रोवाइड करा देता है। और इस कीबोर्ड के ऊपर ना हमें यहाँ पे कैमरा किल स्विच भी देखने के लिए मिल जाता है, जो कि यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिकली डिसेबल कर देता है कैमरा को, ताकि कोई भी आपकी प्राइवेसी के साथ खिलवाड़ ना कर पाए। और यहाँ पे अगर आपको माइक्रोफोन नहीं चाहिए तो माइक्रोफोन किल स्विच भी हमें देखने के लिए मिल जाता है, जो कि अगेन इलेक्ट्रॉनिकली वर्क करता है। तो यहाँ पे आप अलर्ट देख सकते हैं माइक्रोफोन किल स्विच का। और जैसे वेबकैम आप यहाँ पे किल करते हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि कुछ व्हाइट और ब्लैक कलर की लाइनिंग हमें देखने के लिए मिल जाती है, because ये एक इलेक्ट्रॉनिक सॉल्यूशन है लेनोवो के थिंक शटर की तरह फिजिकल नहीं। लैपटॉप के साथ में हमें बहुत ही एक अच्छा मल्टीमीडिया और कीबोर्ड एक्सपीरियंस तो देखने के लिए मिल गया, लेकिन परफॉर्मेंस यहाँ पे कैसे निकल के आती है तो उसके लिए एचपी ने यहाँ पे फिट करा है इंटेल का लेटेस्ट इलेवन जनरेशन आई सेवन प्रोसेसर, जो कि ईवो टेक्नोलॉजी के साथ में आता है। ये है I seven one one six five G seven, जो कि एक क्वाड कोर प्रोसेसर है। प्रोसेसर के बारे में और जानते हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 20 वॉट के टीडीबी के साथ में ये लैपटॉप आता है। Not so good not so bad, लेकिन आई सेवन यही हमें प्रोवाइड करा देता है। चार कोर्स यहाँ पे लगे हुए हैं और यहाँ पे कोड नेम है इसका टाइगर लेक यू.
You series का प्रोसेसर है ये। और यहाँ पे हमें देखने के लिए मिल जाते हैं ग्राफिक्स जो कि है Intel Iris Xe integrated graphics जो कि लास्ट ईयर के इंटेल आयरिस के कंपैरिजन में ट्वाइस एज फास्ट है। तो यहाँ पे ग्राफिक्स में भी आपको बिल्कुल इशू नहीं आने वाला है। And as it is a light weight convertible laptop, यहाँ पे आप गेमिंग के लिए इस लैपटॉप को बिल्कुल भी कंसीडर मत करिएगा because बहुत ज़्यादा हीट देखने के लिए मिल जाएगी। वैसे ही इतना स्लिम है, डायरेक्ट प्रोसेसर को छुएंगे ऐसा आपको लगेगा। तो गेमिंग के लिए लैपटॉप नहीं बनाया बिल्कुल भी कंसीडर मत करिएगा। गेमिंग के लिए सेम रेंज में आपको बहुत ज़्यादा पावरफुल मशीन्स देखने के लिए मिल जाएंगी। ये लैपटॉप बिजनेस के लिए बना है और ट्रैवल के लिए बना है और स्टूडेंट्स के लिए बना है। Basically elite series business series है, तो उसके लिए आप इसको डेफिनेटली कंसीडर कर सकते हैं। लेकिन अगर आप एक स्टूडेंट है या फिर बहुत ज़्यादा ट्रैवल करते हैं जिसको एक lightweight laptop चाहिए तो परफॉर्मेंस आपको बिल्कुल भी निराश नहीं करेगी। जिसके लिए यहाँ पे मैंने गीकबेंच के टेस्ट भी करे हैं इस लैपटॉप में और मैं सात दिन से यूज़ कर रहा हूँ, डे टू डे लाइफ में ले रहा हूँ, उसके बेसिस पे भी मैं आपको बता सकता हूँ कि डेफिनेटली ये लैपटॉप पाँच दस साल तक बिल्कुल भी हैंग नहीं करने वाला है। बिल्कुल भी आप इसमें कुछ भी अपना बिजनेस का और स्टूडेंट्स वगैरह का काम कर सकते हैं। सिंगल कोर में वन टू वन नाइन का स्कोर निकल के आया और मल्टी कोर में थ्री फोर जीरो वन का स्कोर निकल के आया है इस लैपटॉप के साथ में, जो कि बहुत ज़्यादा सही है for a quad core laptop. Performance on this laptop is not an issue at all. और विंडोज इलेवन भी आपको इस लैपटॉप में बहुत जल्दी देखने के लिए मिल जाएगी because बहुत ही प्रीमियम रेंज का लैपटॉप है ये। बैटरी के बारे में बात करते हैं दोस्तों, because travel अगर आप करते हैं इस लैपटॉप के साथ में तो आपको एक अच्छी बैटरी बैकअप भी चाहिए रहेगा और फास्ट चार्जिंग भी चाहिए रहेगी। तो चार्जिंग का टाइम यहाँ पे आपको बता देता हूँ कि एचपी क्लेम करता है कि आधे घंटे में फिफ्टी परसेंट चार्ज हो जाएगा, जो कि बिल्कुल सही है। आधे घंटे में डेफिनेटली फिफ्टी परसेंट ये लैपटॉप चार्ज हो जाता है, लेकिन फुल चार्ज तक पहुंचते पहुंचते इसको और भी आधा घंटा लग जाता है, जो कि यहाँ पे एक घंटा निकल के आ रहा है। तो एक घंटे में आपका लैपटॉप फुली चार्ज हो जाएगा, which is not that bad. Fifty two point five watt hour की यहाँ पे बैटरी हमें देखने के लिए मिल जाती है, जो कि पूरा दिन आपको चार्ज दे देगी। अगर आप नॉर्मल वर्क करते हैं इस लैपटॉप के अंदर तो आपको पूरा पूरा आठ दस घंटे का बैकअप देखने के लिए मिल जाएगा, जो कि अपने आप में एक बहुत ही बड़ी बात है। और आप फुल डे इसमें यहाँ पे अपना ऑफिस का वर्क या फिर पढ़ाई का वर्क कर सकते हैं। गेमिंग करेंगे या वीडियो एडिटिंग करेंगे तो डेफिनेटली यहाँ पे चार पाँच घंटे के अंदर खत्म होने वाला है। तो यहाँ पे ये चीज़ आप जरूर कंसीडर कर सकते हैं कि ये लैपटॉप गेमिंग के लिए और एडिटिंग के लिए नहीं है। यहाँ पे आप फुल एच डी वीडियो एडिटिंग कर सकते हैं इन वंडरशेयर फिल्मोरा या फिर जो भी आपका फेवरेट सॉफ्टवेयर है, लेकिन यहाँ पे 4K edit इससे एक्सपेक्ट मत करिएगा। यहाँ पे आपको रेंडरिंग में भी स्लो स्पीड देखने के लिए मिलेगी और फ्रेम ड्रॉप्स भी देखने के लिए आपको मिल जाएंगे इस लैपटॉप के साथ। तो दोस्तों ये था एचपी का dragonfly elite laptop. और इस लैपटॉप का नाम ना एक्चुअल में बटरफ्लाई होना चाहिए था because बहुत ज्यादा लाइट है। इनक्रेडिबल वर्क करा है यहाँ पे एचपी ने 980 ग्राम्स का ये 2-In-1 laptop बनाया है और उसी बात के आपके पैसे लिए जा रहे हैं यहाँ पे because HP ने बहुत ज्यादा इन्वेस्ट करा होगा आर एंड डी में, which stand for research and development, वही पैसे आपसे चार्ज किए जा रहे हैं। तो जैसे कि मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में बोला था कि अगर आपको नीड नहीं है तो आप इन टाइप्स के लैपटॉप को स्किप कर सकते हैं because सिर्फ लाइट वेट और 2-In-1 functionality के लिए आप दो लाख इंडिया में इस लैपटॉप के लिए पे करेंगे because Dubai में वन लाख सिक्सटी थाउजेंड का अवेलेबल है। तो मैं एज्यूम कर रहा हूँ कि इंडिया में जब भी अवेलेबल होगा या अगर अभी भी अवेलेबल है तो टू लाख इसकी प्राइस जरूर से इंडिया में रहेगी। अगर आप एक स्टूडेंट हैं तो आप यहाँ पे लेनोवो की फ्लेक्स फाइव सीरीज को कंसीडर कर सकते हैं, जिसकी वीडियो मैं ऑलरेडी ड्रॉप कर चुका हूँ, या फिर आप एचपी की पवेलियन एक्स थ्री सिक्सटी को भी कंसीडर कर सकते हैं, जो कि मैं ऑलरेडी ड्रॉप कर चुका हूँ। दोनों ही लैपटॉप यहाँ पे आपको same two in one functionality provide करा देते हैं। आप यहाँ से ऐसे वैसे घुमाइए फिराइए, तिरछा आड़ा सब जगह देखिए। उसके बाद में अगर आप बहुत ज़्यादा ट्रैवल करते हैं, आपको lightweight laptop चाहिए तो आप एल जी ग्रैम भी देख सकते हैं जो कि इंडिया में अवेलेबल है, और दूसरा आप एच पी स्पेक्टर भी देख सकते हैं जो कि इंडिया में अवेलेबल है, एच पी एनवी भी देख सकते हैं जो कि ऑलरेडी इंडिया में अवेलेबल है। तो ये तीनों लैपटॉप आप ट्रैवल के लिए भी कंसीडर कर सकते हैं। अगर आप बिजनेस के लिए लेना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे बहुत कम प्राइस में एचपी की प्रोबुक सीरीज भी देखने के लिए मिल जाएगी, आपको यहाँ पे लेनोवो की थिंकपैड सीरीज भी देखने के लिए मिल जाएगी जो कि बेस्ट है। सिक्सटी एटी थाउजेंड की रेंज में आपको सेम बिजनेस फीचर्स भी प्रोवाइड करा देंगे जो ये लैपटॉप कराता है। तो आप डेफिनेटली इस लैपटॉप को स्किप कर सकते हैं for now until unless you need that super light weight जो कि 980 ग्राम का है। और सारे ही सिमिलर लैपटॉप्स के लिंक्स मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोवाइड करा दूंगा, so you can check it out. And with that said, मुझे उम्मीद है दोस्तों कि आपको वीडियो पसंद आई होगी, और अगर आपको वीडियो पसंद आई और आप आगे भी इसी टाइप की वीडियो देखना चाहते हैं तो आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर भी कर दीजिएगा, और फिर मैं आपसे मिलता हूँ अपनी अगली वीडियो में।